92.7 Big FM पर आप सुन रहे है दिल्ली मेरी चान रिचा अनिरुद के साथ आजकल हमारे देश में बहुत बहस चल रहे है कि भई नैशनलिस्ट कौन है और अंटी नैशनल कौन है देशभक्त कौन है और गद्दार कौन है भई मेरा तो ऐसा मानना है कि हर वो हिंदुस्तानी जो समय पर और ठीक तरह से बिना चोरी किये टैक्स बरता है न वही सच्चा देशभक्त है आज आखरी डेट है टैक्स फाइल कर दिया न नमस्कार गुड मॉनिंग 92.7 Big FM पर आप सुन रहे दिली मेरी जान मैं हूँ आपके साथ रिचान रुद और आज एक और वज़े से ये दिन खास है T20 World Cup में भारत अज अपना सेमी फाइनल माच खेलने जा रहा है West Indies के खिलाफ क्या-क्या तैयारियां आपने की है क्या-क्या टोटके की हैं मुझे कॉल आगा कर बताईएगा 39, 927, 927 पर यसे 31 मार्च जब मैं छोटी थी ना तो में लिए पर्सनली बड़ा एक्साइटिंग डे होता था क्योंकि थोड़ी फणी सी बात है लिए कि मुझे लगता था कि आज से बस exactly दो महिने बाद मेरा बर्दे आने वाला है तो मैं इतनी खुश रहती थी कि बस अब तो मेरा बर्दे समझ लो आ ही गया तो बहुत सारी वजहें है आज का दिन बहुत इंपोर्टन है डिली मेरी जान में बहुत इंपोर्टन है क्योंकि आज डिली के दो सिटिजन्स जिन्होंने हमारी बोल दिल्ली बोल कैंपेन में आवाज उठाई, बोला, शिकायद करी, उन दोनों की प्रॉब्लम्स मैं concerned authorities तक लेकर जाऊंगी, एक शिकायद दिल्ली जल बोर्ट से है, जिस पर जवाब देने के लिए मेरे साथ जुड़ेंगे कपिल मिश्रा जी और एक श नमस्याओं का solution हम निकाल पाएं, क्योंकि ऐसे ही होगा पर छोटा छोटा एक कदम रखकर ही एक लंबा सफर हम सब को मिल करते है करना है, नमबर अपना पिर से बता दू, 39, 927, 927, क्या तैयारियां की हैं, आज semi-final match के लिए आपने बताईए मुझे, मैं हूरु रचान, 92.7 Big FM, very good morning. चुरू किया था हमने, हमने आपसे कहा था कि आपके लाके में कोई प्रॉब्लम है, तो हमें कॉल लगा कर बताईए, और हमारी पूरी कोशिश होगी, कि वो प्रॉब्लम हम concerned authorities तक पहुँचाएं. डॉक्टर संदीप उपता है, उन्होंने हमें फोन किया था, और उनकी प्रॉब्लम दिल्ली जल बोर्ट से रेलेटेट थी. बिल्कुल जरुब्लम दिल्ली जल बोर्ट को रेपरसेंटेशन भेज रहे हैं और मिल रहे हैं जितने भी अधिकारी हैं वहांके, लेकिन कुछ हुआ नहीं उसके लिए, तो उस प्रॉब्लम को लेके मैं आपको अप्रोश करना करा ता कि अगर आप हमारी प्रॉब्लम को बोर्ट कर सकें तो लोकल अफरिटी चलिये तो ये प्रॉब्लम डॉक्टर संदीव गुपता लेकर आएं फ्रेंड्स कॉलनी वेस्ट से इस पर सुलूशन कपिल मिश्रा जी क्या देंगे यह मैं से जानूंगी वस सबसे कुछी तेर में आप लोग सुनते रहे हैं 92.7 नाम लिख दीजिए या एक अप्लिकेशन लिख दीजिए इंतजार करते रहे हैं सुनवाई कहीं नहीं होती बात चाहे इश्क की हो या सरकार से शिकायतों की नमस्कार 92.7 बिग एफम पर आप सुनने दिली मेरी जान मैं हूँ आपके साथ रिचान रुद लेकिन दिली मेर वेस्ट के बी ब्लॉक के सीवर सिस्टम की शिकायत की है उस पर अब क्या कारवाई करेंगे दिली जलबोर्ट के चेर्मन कपिल मिश्रा जी उनहीं से पूछते हैं कपिल जी बताईए क्योंकि कोडिनेशन ठीक से नहीं हो पाया और इतना लंबे डिले हो गया कि जिस एजनसी को काम करना का बाद में उसने काम करने से मना कर दिया अब हम लोग इसको दुबारा टेंटर में लेके जा रहे हैं और मैं आपके माद्यम से जिनों ने शिकायत किया उनको यह बरोसा सकता हूं कि तीन महीने में हम महाँ पर काम सुरू करा देंगे पिसले चार साल से यह काम अच्का हुआ था और तीन महीने में जरूर जमीन पर यह काम सुरू हो जाएगा तैंक यू सो मच कबल मिश्रा जी अज़े बताई आज शाम को सेमी फाइनल मैच देखेंगे क्या तै चलिए बहुत बहुत शुक्रिया दिली मेरे जान में हमसे बात करने के लिए तैंक यू सो मच चलिए तो डॉक्टर संदीप कुपता आई होप आप साटिसफाइड होंगे तीन महीने के अंदर कपिल मिश्रा ने कहा है कि फ्रेंस कॉल्नी वेस्ट बी ब्लॉक में काम शुर चलिए मेरे जान में आप है रिचान रुद के साथ मेरा नंबर है 39927927 ये है 92.7 बिग फ्रेंग कॉई ना कोई ना था तो मेरा आपसे भी है बरना समझ लीजे आसान नहीं होता सुबा पांच बजे ओट कर स्टूडियो पहुँचना और आप सब के लिए रोज एक शो ले जा रही है अब जो अगली शिकायत हम लेने वाले है वो महरोली से है उस पर जवाब देने के लिए मेरे साथ जुड़ गये हैं महरोली से आम आप भी पार्टी के मेले नरेश यादव जी गुड मॉर्निंग नरेश जी गुड मॉर्निंग मैम कैसे हैं बिलकुल ठीक अचा चार सालों से हमारा रोड में काफी गटर रोड पे आ रहा है और हमारी जो कंसर्न मेले है नरंदर यादव जी है और जो कांसलर है पुशपस अब्बीर सिंग है मैंने दुनों को लिखा है और तीन बार में मेल बेच जुका हूँ दो बार उनको मैंने वाट्साइप किया है फोटोग्राफ्स एवरिफिंग मैंने उस पर लिखे इन इवन मैंने साइन ले रखें यहां से करीबन दो सो साइन जो मैंने अप्लिकेशन उनको मेल भी किया हुआ है कोई एक्शन ही नहीं ले रहा है काफी हमें प्रॉबलम हो रहा है लोग चल भी नहीं पाते हैं मैं जान यहाँ पर एक छोटे से ब्रेक के लिए और दिल्ली आप लोग आज शाम के मैच की क्या तैयारियां कर रहे हैं यह जरूर मुझे लगा कर बताएगा 39927927 मेरा नमबर है यह है दिल्ली मेरी जान मैरोली के MLA नरेश आदब जी मेरे साथ जोड़े हुए है मैं हूर रचान और हमारी बोल दिल्ली बोल कैमपेन में दिल्ली में बहुत सारे लोगों ने हमें कॉल्स लगाए अपने अपने इलाके की शिकायते पहुँचाएं कुछ देर पहले हमने सोफी की प्रॉब्लम मैरोली के विधायक नरेश यादब जी को सुनवाई प्रॉब्लम यह है कि वह काफी सालों से अटका हुआ था तो हमने इसको स्टार्ट कर तिया है फेज वन में और सोफी जी ने वैसे मैं आपको बताता हूं कि मेरसे डिरेक्ट शैरिल की बात नहीं हुई है लेकिन एक जनरल मैं बता रहा हूं कि अगर उनको इसे कुछ फादा होता है तो तो उसमें ज जैसे फेज वन कंप्लीट हो जाएगा तो उसके पाद में उस एरिया के रोड के लिए भी आगी कारवाई हो जाएगी जो की एमसीडी बनाएगी एमसीडी में हमने उसके लिए पैसे भी जमा कर दिया है मेरा सिस्टम कुछ और है जैसे ये में को कॉल करते है मैं तुरंट जैसे जो सीवर देखता इसको कॉंफरें लेके और डारेक्ट पात कर दोनों का नंबर एक्सेंज करा जाएगा हूं और जैसे मैं बोलता हूं कि आज शाम तक मुझे सम्स कर देजिए कि इनकी जो प्रोब्लम में रिजॉल होई की नहीं तुरंट उसका मेरे बास शाम तक य एक महिने में आप को लगता है तो अज़ पर फफेक्ट तुम मैं बस यह शो करते हैं आपको सोफी जी से कनेक्ट करती हूं और उमीद करेंगे कि उनकी प्रोब्म जल से उनकी ही नहीं उसेरिया में इतने लोग रहें इसकी हाँ प्रब्लम एक से वाड है तो कोई किसी भी नरेश जी आज शाम को मैच देखेंगे आप ? दिल्कुल देखेंगे और इंडिया जीतेगी और मेरी तरफ से इंडिया को पूरी तरेशन शुप कम है बहुत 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 शुक्रिया दिलिवरी जान की तरफसे आपको पूरी संदिक लिए Thank you very much. Good morning. Hi, Richa. Good morning. Good morning. Sumit is side from Noida. Good morning, Sumit. I'm very excited for the match today. Last match, there was a big romantic match. It was a lot of fun. We can see that today. We're all very excited. We're all thinking about getting together. We'll sit down in the evening. We'll eat popcorn. We'll enjoy it for the match. It's a very small thing that I've done in the past 4-5 years. I think that I'll win the match for India. What do we do? Normally, I'll make a paratha with a alu. And we'll eat it with our friends. So, I'm a big fan. And when my friends look at the match, it's a paratha that we share 4 of the match. So, the match always wins. So, I think that you should come to the paratha today. Now, please. I'll cut a friend with a friend. So, we need to play 4 of the match. Yes, 4 of the match. It's very important. You can't take risk in the semi-final match. Yes, today we're all hoping for India to reach the final of the match. And we'll take the World Cup this time. So, Sumit, enjoy your paratha with your friends. Enjoy the match. All the best to the Indian cricket team. Thank you so much, Sumit. Okay, thank you. So, let's start your preparation. I'll do it too. So, it's time to say bye-bye. Next morning, there will be a big hero with you. Now, you'll be able to talk again with Siddharth. What we'll talk about today, Mahmood Ji. And 92.7 Big FM, but we'll listen to the songs that were hit. Bye-bye. Take care.